Hello friends, welcome back to Let's Grow Up हिन्दी। फिर से एक बार आप सबको स्वागत करते हैं इस चैनल में। आज इस टॉपिक में चार कंटेंट एक साथ शेयर करेंगे, यानी सबसे पहले हम ई टाइप clips के ऊपर बात करेंगे। वन मोर टाइम, सबसे पहले ई टाइप clip के ऊपर बात करेंगे एंड then KPO clip के ऊपर बात करेंगे एंड wtypeclips के ऊपर बात करेंगे, nabla clip के ऊपर बात करेंगे। एक्चुअली ये जो क्लिप है ना, इसका जो देखने का जो एक सेफ है, इसके ऊपर बेस्ड करके इसका जो नेमिंग है इसको डिसाइड किया गया है। और ये जो क्लिप है सबसे पहले मैं जो शेयर कर रहा हूँ ये ई टाइप clip है। ई टाइप clip जो है ये बहुत ही फेमस है, आप सब लोग दे, शायद देखा है इंडियन railway में ये ट्रैक में सबसे ज़्यादा यूज़ होता है। इसका जो स्ट्रक्चर है बहुत ही बेहतरीन है स्ट्रक्चर, क्योंकि यहाँ पे सबसे पहले देखिए पैड का इस्तेमाल करते हैं। कंक्रीट का एरिया है, ये जो कंक्रीट का एरिया है जिसको स्लीपर कहा जाता है। अगर आप आ, देखेंगे तो पहले जब पहले जो ट्रेन चलता था उस टाइम मैंने भी देखा था कि ये वुडन का यूज़ इस्तेमाल होता था, तो अभी कंक्रीट हो गया। इसमें लोड भी ज़्यादा लेता है और हाई स्पीड ट्रैक के लिए भी बहुत अच्छा है ये। ये पैड है, पैड क्या करता है, थोड़ा भी जर्क है तो उसको एब्जॉर्ब कर सकते हैं, और ट्रैक है, ट्रैक को मतलब एक अप, एक पोजीशन पे पूरा सेट कर देते हैं। उसके बाद इंसुलेटर यूज़ किया जाता है, इंसुलेट करते हैं हर चीज़ को। एंड यहाँ पे जो क्लिप है, क्लिप भी बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लिप के थ्रू ये पूरा ट्रैक को, पूरा ट्रैक को पकड़ के रखते हैं, एक ग्रिप में रखते हैं। तो ये है KPO clip जो कि बहुत फेमस है यूरोपियन कंट्री में। तो इसका जो अरेंजमेंट है इसको दिखाएंगे। सबसे पहले देखिए ये इसका जो क्या क्या इसका जो Fastener सिस्टम है, इस सिस्टम में क्या क्या कंपोनेंट्स होता है, इस चीज़ को देखिए, ध्यान से देखिए। इसमें सबसे पहले देखिए यहाँ पे देखिए जो कंक्रीट का स्लीपर है, स्लीपर के ऊपर बेस प्लेट का इस्तेमाल किया है जो कि के टाइप का है। ये बेस प्लेट जहाँ चार चार फोर यानी फोर होल है, आ, यहाँ पे स्क्रू के लिए four hole and inside, inside this hole there is spike, spike, okay so spike यानी स्क्रू स्पाइक। ये स्क्रू जो है इसको पूरा सही तरीके से वहाँ पे ग्रिप में रखने के लिए स्पाइक का इस्तेमाल हुआ है। ओके, तो बेस प्लेट यहाँ पे हो गया hole and screw spike and then ये टी टाइप, ये जो नट बोल्ट है तो ये देखिए यहाँ पे टी टाइप है, और ये KPO clip है, ये जो ऑरेंज रेड का जो कॉम्बिनेशन है, ये कलर रेड कलर का, ये KPO clip है। सो, यहाँ पे थोड़ा थोड़ा लिटिल बिट जर्क को एब्जॉर्ब करने के लिए एक स्प्रिंग दिया गया है यहाँ पे। तो ये जो स्प्रिंग है ये बहुत एक हेल्पफुल कंपोनेंट है, क्योंकि जितना जर्क होता है तो ये सारे जर्क को फ्लेक्सिबल करता है ये स्प्रिंग। तो ये है इसका कंपोनेंट। एंड नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे। सो गाइज यहाँ पे देखिए ये nabla clip है। nabla clip बेसिकली हम अफ्रीकन कंट्री में ज़्यादा देखते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी स्क्रू का इस्तेमाल हुआ है और यहाँ पे स्पाइक नहीं है, लेकिन अंदर में स्प्रिंग का इस्तेमाल हुआ है, अंदर में स्प्रिंग है। और ये देखिए ये इंसुलेटर है, nabla clip है, यहाँ पे वाशर है, स्क्रू है, वाशर है एंड ये क्लिप है, ये है इंसुलेटर एंड देन यहाँ पे एक स्प्रिंग इस्तेमाल हुआ है। सबसे नीचे देखिए, नीचे ये पैड है। तो लगभग आ, हर जगह में पैड का इस्तेमाल होता है और ये बहुत ही अच्छा है पैड का इस्तेमाल करना। और आखिरी जो क्लिप है जो अभी दिखाएंगे ये डब्लू टाइप का क्लिप है। वैसल में इसको देखिए, ये देखने को ही लगता है कि डब्लू, तो ये डब्लू टाइप क्लिप है। और ये क्लिप बहुत ही फेमस है हाई स्पीड ट्रेन के लिए, हाई स्पीड हाई स्पीड ट्रैक के लिए, जहाँ पे हाई स्पीड ट्रेन चलता है वहाँ पे ये इस क्लिप का ज़्यादा इस्तेमाल होता है। बेसिकली हम लोग यूरोपियन कंट्री में इसका ज़्यादा हम यूजेस देखते हैं ये जो क्लिप है। और इसमें इसमें जो क्लिप का जो स्प्रिंग कैपेबल है बहुत ही अच्छा है। इसका सॉक्स को एब्जॉर्ब करने में भी ये मदद करता है। और अभी इसका पार्ट्स को देखेंगे। सबसे पहले देखिए ये स्क्रू है और इसके नीचे एक वाशर दिया गया है स्क्रू के नीचे, ठीक है। तो ट्रैक में जितना जर्किंग होता है तो थोड़ा बहुत भी हेल्प करते हैं उसको एब्जॉर्ब करने में और इसको मतलब आ, एक स्मूथ एक स्मूथ ट्रैक प्रोवाइड करते हैं। आज का वीडियो इतना ही है। अगर आपको लगता है कि ये कमेंट करना ज़रूरी है तो कमेंट कीजिए और देश भर में Let's Grow Up को स्प्रेड करने, करने में मदद कीजिए। Thank you so much once again. फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। Till then take care, tata bye.